इस वक्त की एक बड़ी खबर बता दें, कांग्रेस के पूर्व कार्यकारी अध्यक्ष राहुल गांधी ने केंद्र सरकार पर जासूसी का आरोप लगाया है। राहुल गांधी ने आरोप लगाया कि फोन में पेगासस के जरिए उनकी जासूसी की गई।
लंदन की कैंब्रिज यूनिवर्सिटी में राहुल ने कहा कि उन्हें खुफिया अधिकारी ने इस बात की जानकारी दी कि वो बातचीत करते समय सावधान रहा करें क्योंकि उनकी बातचीत रिकॉर्ड हो रही है। राहुल ने कहा कि भारत में उनके ऊपर कई क्रिमिनल केस भी जबरदस्ती दर्ज किए गए। राहुल ने यह भी कहा कि भारत में मीडिया और न्यायपालिका सरकार के कंट्रोल में है।
I myself had Pegasus on my phone. Large number of politicians have Pegasus on my phone, on, on their phone. Uh, I've, I've been called by uh, intelligence officers who tell me, listen, please be careful what you're saying on the phone because we are, uh, we are sort of recording this stuff. Uh, so this is a constant, constant uh, pressure that we feel. Uh, cases on, on opposition, I've got a number of criminal libel cases for, for things that, you know,
ffreedom app से सीखकर आपने बकरी पालन शुरू किया है क्या? अगर ऐसा है तो आप अपनी बकरियों को एक करोड़ ffreedom app के जो ग्राहक हैं उनको बिना किसी खर्चे के आप उन्हें बेच सकते हैं।
should under no circumstances be criminal libel, libel cases, but that, that's the story, right? And that's what we are, we are trying to defend. What we found as the opposition was that it's very difficult to communicate with people. I myself had Pegasus on my phone. Large number of politicians have Pegasus on my phone, on, on their phone. Uh, I've, I've been called by uh, intelligence officers who tell me, listen, please be careful what you're saying on the phone because we are, uh, we are sort of recording this stuff. Uh, so this is a constant, constant uh, pressure that we feel. Uh, cases on, on opposition, I've got a number of criminal libel cases for, for things that, you know, should under no circumstances be criminal libel, libel cases, but that, that's the story, right? And that's what we are, we are trying to defend. What we found as the opposition was that it's very difficult to communicate with people.
Rahul Gandhi को आपने सुना, कैंब्रिज यूनिवर्सिटी के बिजनेस स्कूल के एक लेक्चर में उन्होंने ये तमाम बातें कही। विजय लक्ष्मी इस वक्त हमारे साथ जुड़ चुकी हैं। विजय लक्ष्मी, जो भी बातें राहुल गांधी ने वहां पर कही कैंब्रिज यूनिवर्सिटी में, आ, एक तरह से गंभीर आरोप सरकार और सरकार की कार्यप्रणाली पर लगाए हैं।
आ, बिल्कुल, देखिए राहुल गांधी जब बोल रहे थे कैम्ब्रिज में तो उन्होंने काफी गंभीर आरोप लगाए। उन्होंने आरोप लगाया कि कैसे पेगासस के द्वारा जो है तमाम जो कांग्रेस भारत में नेता हैं बड़े, उनकी जासूसी एक तरीके से हो रही है। उन्होंने कहा कि एजेंसीज के लोग उन्हें बताते हैं कि उनके फोन की रिकॉर्डिंग हो रही है।
ffreedom app से सीखकर आपने बकरी पालन शुरू किया है क्या? अगर ऐसा है तो आप अपनी बकरियों को एक करोड़ फ्रीडम ऐप के जो ग्राहक हैं उनको बिना किसी खर्चे के आप उन्हें बेच सकते हैं।
तो इस तरह के आरोप लगाए। उन्होंने कहा कि इसी वजह से उन्हें भारत जोड़ो यात्रा निकालनी पड़ी क्योंकि वो जनता से कम्युनिकेट नहीं कर पा रहे थे और इसी का आरोप वहां पर लगाया। उन्होंने ये भी आरोप लगाया कि लोकतांत्रिक ढांचा जो है भारत में उसको खतरा है और इसीलिए भारत जोड़ो यात्रा राहुल गांधी ने निकाली ताकि वो आम जनता से कम्युनिकेट कर पाएं, अपनी बात, अपना जो मैसेज है, जो संदेश है वो आम जनता तक पहुंचा पाएं। तो काफी गंभीर आरोप राहुल गांधी ने मौजूदा सरकार पर लगाए कि किस तरह से इंस्टीट्यूशंस पर अटैक हो रहा है, किस तरह से जो विपक्ष के नेता हैं उनकी जासूसी हो रही है, किस तरह से आ, आ, काफी और भी चीजों को लेकर के गंभीर आरोप राहुल गांधी द्वारा जब कैम्ब्रिज बिजनेस स्कूल में वो अपना ये भाषण दे रहे, लेक्चर दे रहे थे उस दौरान लगाए गए।
आ, बिल्कुल, और ये बहुत ही गंभीर आरोप राहुल गांधी की ओर से लगाए गए हैं। बहुत शुक्रिया विजय लक्ष्मी आपका तमाम अपडेट के लिए। तो कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी में राहुल गांधी बोल रहे थे और उन्होंने बहुत ही गंभीर सवाल खड़े किए। उन्होंने कहा कि इंटेलिजेंस के अधिकारी ने उन्हें खुद फोन करके इस बात की जानकारी दी कि उनका फोन रिकॉर्ड किया जा रहा है, इसीलिए जो भी बात करें संभल कर करें।
IndiaTV हर वक्त हर जगह डाउनलोड करने के लिए सर्च करें India TV news Google Play Store या ऐप स्टोर पर।